हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू एकॉमर्स वाई सुकला क्लासिस आयाम अनुभाव टूरियूल ओन डीपी में तो आज को ट्रॉपिक है हमारा वो है डीपी में स्कॉंस्ट्रेंट बहुत इंपोर्टिन ट्रॉपिक है हिंदी और इंग्रिश में होगा तो चलिए शुरू करते ह हैं अपने टिटोरियोल को लेट्स बिगिन अगर अब सेलफेश टी का नसा आते हैं हमारे चैनल पर अपने मॉबाइल फॉन और लैट आपकी आवाज को बंद कर सकते हैं थैंक्यू फॉर अर्टेंस हैं अलर्ट सिस्टार्ट टॉपिक टाइप सॉप कॉंस्टेंट तो क्य इस का जब किया आता है जब किसी कॉल्म को खली ना रखना हो..! हो नौक नर्ल कॉंस्टेंट इक कॉलम की बेल्ग नल होने से रोकता है कि समाओं में इस कॉंस्टेंट का प्योंग किया जाता है तो उस IDENTIFY करता है अरो से कभी भी बैल्यूeral प्लाइट, नहीं किजा सक्ती है यहां में सब्सक्राइब करने के लिए करते हैं और इस प्रियोग को लागू करने के लिए किया जाता है किया गया इस प्रियोग प्यूग को क्यों करने के लिए किया जाता है और नेक्स्ट इसके बाद में जो अमारा आता है वह हमारा यूनिक गॉनिक और यूनिक चॉनिक जो होता है वह इक different type constant होता है unique constant column की value की uniqueness को दर्शाता है और unique constant का insert करता है कि column या field कि वह unique values अलग-अलग होंगी यानि कि unique values को contain करेगी और इसका meaning है इसका अर्थ है और column की सभी values हैं वह अलग-अलग होंगी six point पर आता है हमारा default constant इस constant का प्रियोग column को default value प्रवाइट करने के लिए किया जाता है जब किसी column में कोई value नहीं प्रवाइट कर फारती तो default constant हो जाता है तो आसा करते हैं वीडियो helpful रहा होगा default constant को समस्ने में और constant के समस्ने में डीवी में तो पसंद आते हैं लाइक करें शिर करें अपना है वीडियो को हमें सब्सक्राइब रहने के लिए और